आप एक साद्हरन ग्रहस्त हैं, साद्हरन ग्रहस्त से मतलब जो भागवट्ट की परिभाशा में असाद्हरन कौन हैं? जो साधू हैं, संत हैं, सन्यासी हैं, महात्मा हैं, भ्रह्मचारी हैं, ये सब असाध्हरन श्रेणी के लोग हैं. आप जो हैं साधारन श्रेणी में आते हैं, तो साधारन श्रेणी के लोगों को जीवन भर बिना रोग के जीवन बिताना, बिना डॉक्टर की मदद के अपने जिन्दगी को चलाना, बिना विशेशकी की मदद के अपने जीवन को चलाना, उसके लिए उन्होंने जो कुछ कहा वो मैंने पिछले साथ दिन में अलग-अलग समय पर आपको बताया, आज फिर उसको कह रहा हूँ, रिपीटिशन कर रहा हूँ, ताकि याद रहे। तो सबसे पहला मुख्य नियम है, आप जैसे लोगों के लिए, वो वही है, खाना खाने के बाद कभी भी पानी ना पियें, ये सबसे जरूरी, सबसे आवश्यक ने हैं, खाना खाने के बाद कभी भी पानी तुरंत ना पियें, डेड़ घंटे के बाद पानी पियें, explanation में पहले दे चुका हूँ अगर आप चाहें तो फिर समझा देता हूँ खाना खाते ही पेट में अगनी प्रदीप्त होती है उसको जठर अगनी कहते हैं जठर पेट का वो इस्थाने जहां काने का पाचन होता है हिंदी में उसको आमशे कहते हैं संस्कृत में जठर कहते हैं तो जठर इस्थान पे अगनी प्रदीप्त होती है और ये अगनी डेड़ घंटे तक ही रहती है तो डेड़ घंटे तक पानी ना पियें तो अगनी अपना काम अच्छे से करेगी तो भोजन आपका अच्छे से पचेगा रस में बदलेगा और मैंने आपको क्रिया बताई थी कि पहले खाना जो है ना पेस्ट में बदलता है जैसे आप घुटी हुई खिचुडी खाते हैं ना खिचुडी वैसे खाना बनता है वो डेड़ घंटे में बनता है फिर उसके बाद रस निकलता है और जब रस निकलेगा तब पानी की ज़रूरत है क्योंकि बिना पानी के रस नहीं बनता तो कहते हैं डेड़ घंटे के बाद पेट भर के पानी पिए ये सबसे जरूरी सबसे आवश्यक पहला नियम दूसरा नियम पानी कभी भी पिए तो घूट घूट भर के पिए ये मैं बहुत आवश्यक नियम मानता हूं सब के लिए आप जैसे लोगों के आप मैंसे थोड़ा अगर किसी को भी धीरज हो धैरे अपने जीवन में तो आप ये चालू कर दीजे पानी घूट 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 जितना कम से कम एक घूट में पानी पी सके हैं उतना और मुँ में गुमा गुमा के ऐसे ऐसे करकर आप छे महिने बाद देखना छे महिने बाद आपके शरीर की पूरी बायो केमिस्टरी बदल जाए सबसे पहली चीज़ जो आप महसूस करेंगे आप कहेंगे मैं पहले से ज़्यादा फ्रेश हो आप कहेंगे मैं पहले से ज़्यादा हलका हो गया मने वजन कम हो गया आप कहेंगे पहले से अच्छी नीद आ रही है आप कहेंगे पहले से अच्छा खाना हजम हो रहा है आप कहेंगे पहले से ज़्यादा मेरे दर्द कम हो गए जो घुटनों का, कमर का, कंदे का, जगे-जगे आप कहेंगे चक्कर आना बंद हो गए आप कहेंगे सुबह-सुबह उठकर सिर का दर्द कम हो गया ऐसी पचासियों बातें आप खुद कहेंगे छे महीने के बाद आप करिए इसको मैंने तो कई लोगों को बता है साल साल भर से कर रहे हैं डेड़ साल से कर रहे हैं मैंने आपको एक उधारेंट दिया था हमारा एक सहयोगी है कल बैंगलोर में 140 किलो का था एक सवा साल से घूट-घूट पानी पी रहा है अभी 70 किलो का है कोई आसन नहीं करता कोई प्राणाय हम नहीं करता जिम में नहीं जाता कोई exercise नहीं करता क्योंकि उसको फुरसत भी नहीं है आई-टी कंपनी में काम करता है लेकिन इतना जरूर करता है पानी जब भी पिएगा घूट-घूट पिएगा खाने के डेड़ घंटे बाद ही पिएगा यह अदबुत है इस नियम को मैंने हजारों लोगों पे करके देखा है एकदम excellent result है कई बार तो चमतकारिक result है और कारण उसका क्या है कारण उसका एक ही है कि गूट-गूट पानी पीने से ज़्यादा लार पेट में जाती है पेट को हमेशा लार की जरूरत है क्योंकि यहाँ acid बन रहा है acid खाने के समय में जो निकले तो खाना पचे खाने के आगे पीछे जो acid निकलता है वो dilute होना ही चाहिए नहीं तो वो पूरे रक्त में जाकर उसकी acidity बढ़ा देता है और वही acidity है जो आपको heart attack लाती है cardiac arrest की तरफ ले जाती है brain hemorrhage करा देती है paralyzed हो जाते है आप गंबीर से गंबीर रोग इसी एक नियम के ना होने से होते आप पानी गटागट गटागट जो पी रहे हैं यही एक छोटी सी गलती जिंदगी में आपको सबसे भारी पड़ेगे ठीक है तो पहला नियम मैंने आपके लिए आपको पानी हमेशा पहने क आपको पानी हमेशा पीना है तो शरीर के नज़्दीत रखके ही पानी प02 भारत मैं आपको एक बात ऐसी कहता जो थोड़ी सी हटकर है लेकिन आपको समझाने में मदद करें भारत में हजारों साल की जो सब्विता है गिलास नहीं है ये गिलास जो है ना विदेशी है गिलास भारत का नहीं है ये गिलास जो है ना यूरोप से आया और यूरोप में पुर्टगाल से आया यह पूर्टगाली जब हमारे देश में घुज गए, तब से गिलास में हम फस गए, गिलास अपना नहीं है, लोटा है लोटा और गिलास का अंतराव, लोटा है और लोटा कभी भी एक रेखिय नहीं होता, वो ऐसे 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 होता है, तो बागवटी जी कहते हैं कि जो बरतन एक रेखी हैं उनका त्याज जी करें वो है नहीं अच्छे काम के नहीं तो गिलास का पानी पीना अच्छा नहीं माना जाता तो लोटे का पानी पीना अच्छा माना जाता अब आप बोलेंगे जी क्या फरक है? फरक सीधा सा है, पानी के बारे में बता चुका हूँ. पानी को जहां धारन किया जाए वैसे गुण उसमें आते हैं. पानी अपने गुण कुछ नहीं है. जहां दे दो वो ही गुण हो जाते हैं. दही में मिला दो तो छाच में बन गया, वो दही का गुण ले लेगा पानी खतम हो गया दूद में मिलाया तो दूद का गुण तो लोटे में पानी जो रखा तो पात्र का गुण आएगा लोटे का अब लोटे का गुण क्या लोटा गोल है ना गोल है на और आप थोड़ा गणित अगर समझते हैं और विज्यान समझते हैं तो हर गोल चीज का सर्फेस टेंशन कम रहता है हर गोल चीज का सर्फेस टेंशन कम रहता है क्योंकि सर्फेस एरिया कम होता है हर गोल चीज का चूंकि सर्फेस एरिया कम है इसलिए सर्फेस टेंशन कम है इसको हिंदी में प्रष्ट तनाव कहते हैं हर गोल चीज का सर्फेस एरिया कम है तो सर्फेस टेंशन कम है और सर्फेस टेंशन कम है तो जो पानी उसमें है उसका भी surface tension कम है तो कम surface tension का पानी ही आपके लिए सबसे ज़्यादा उप्योगी है अगर surface tension बढ़ा हुआ पानी आप पीएंगे तो बहुत तकलिफ करने वाला है surface tension बढ़ी हुई कोई भी चीज़ आप खाएंगे तो तकलिफ करने वाली है क्योंकि उसमें शरीर को तकलिफ देने वाला एक्स्ट्रा प्रेशर आता है तो गिलास का पानी और लोटे के पानी में जमीन आस्मान का अंतर है इसी तरह से कुए का पानी कुए गोल है ना सबसे अच्छा ये सारे सादुसंद कुए का ही पानी पीते हैं आप जानते हैं ना मिले तो बिहार कर जाते हैं जहां कुए मिलेगा वहाँ पीएंगे देखा है ना आपने सादुसंद वो कुए का पानी उनके लिए सरोश्रेश्ट है क्योंकि कुए गोल है कुए की circumference कम है और surface area कम है इसलिए surface tension कम है और surface tension कम होने से क्या होता है पानी का एक गुण बहुत लंबे समय तक जीवी तरह पानी का सबसे बड़ा गुण है सफाई करना अब आपके लिए वो गुण कैसे काम में आ रहा है वो जरह देखिए आपकी बड़ी आथ है और छोटी आथ है आप जानते हैं कि उसमें membrane है कच्रा उसी में जाके फसता है तो इसको निकाल निकाल के बाहर लाना पड़ता है ये तबी संभव है जब surface tension कम बाला पानी आप पी रहे है तो अगर surface tension बढ़ा हुआ पानी है ये कच्रा बाहर नहीं निकालेगा मैं इसको एक दूसरे तरह से समझाता हूँ complication है लेकिन सरल समझा रहा हूँ आप एक experiment करिए आज घर जाईए और दूद लेके चेहरे पे लगाईए थोड़ी दे और पांच मिनिट बाद रूई से पोचिए तो रूई काली हो गई है ना कैसे अंदर का कच्रा और गंदगी बाहर आया कैसे बाहर आया वो दूद में बाहर लाया अब दूद कैसे बाहर लाता है दूद का surface tension सभी वस्तूओं में सबसे कम है तो जैसे दूद आपने apply किया दूद ने इस तवचा के surface tension को कम कर दिया क्योंकि जो वस्तूओं का जो गुण है दूसरे पर लगाओ तो वैसा ही आएगा तो यहां दूद ने surface tension कम किया तो तवचा थोड़ी सी खुल गई और तवचा खुली तो अंदर का कच्रा बाहर निकल गया यही क्रिया पानी करता है पेट में यही सेम आपने पेट में पानी डाला बड़ी आथ और छोटी आथ का surface tension इसने कम कर दिया तो बड़ी आथ और छोटी आथ थोड़ी खुल गई और खुली तो सारा कच्रा उसमें से बाहर आ गया और high surface tension का पानी पिये ज्यादा surface tension का तो आतें सिकुडेंगी क्योंकि तनाव बढ़ेगा तनाव बढ़ते समय चीज सिकुडती है तनाव कम होते समय चीज खुलती है तनाव बढ़ेगा तो सारा कच्रा आतों में अंदर बंद हो जाएगा अब यही आपको मूल व्याद, बवासीर, बगंदर सब करेगा इसलिए surface tension कम वाला ही पानी पीना लोटे का पानी सबसे अच्छा माना जाता है गोल कोई भी वस्तु आपके घर में है उसमें रखा हुआ पानी पीना सबसे अच्छा माना जाता है तो गोल कोई का पानी है तो बहुत अच्छा है गोल तालाब का पानी हो तालाब भी गोल होते है ना तो गोल तालाब का पानी बहुत अच्छा गोल कोई का पानी बहुत अच्छा तालाब से छोटी एक पोखर होती है पोखर अगर पोखर गोल है तो उसका पानी बहुत अच्छा नदी के पानी की तुलना में हमेशा कूए का पानी अच्छा क्योंकि नदी में गोल कुछ भी नहीं है वो लम्बी है तो वहाँ का पानी हमेशा हाई सर्फेस टेंचन वाला है और नदी से ज़्यादा खराब समुद्र का और सबसे अच्छा पानी लोटे का लोटे जैसी कोई भी गोल चीज है तो अच्छा अब आप इसको प्रकरती में भी महसूस करेंगे बारिश का पानी गोल होके यह नीचे आता है मनि बूदें सब गोल हैं क्योंकि उनका सर्फेस टेंशन हमेशा कम है तो यह विश्रेशन लंबा चला जाएगा लेकिन मैंने यहाँ जो आपको याद दिला दिया वो यह कि पानी पी रहे हैं तो गिलास में ना ज्यादा अच्छा है लोटे में पीएं तो लोटे वापस लाएं घर में लोटे ही निकल गए अब गिलास गुज गए और लोटे निकले ना तो लाखों कारीगरों की जिंदगी खतम हो गई जो लोटे बनाते थे खतम हो गए के नहीं कसेरे खतम हो गए गाउं गाउं में कसेरा सब्द समझते वो ठोक पीट के लोटा बनाने वाले आदमी को कसेरा कहते हैं वो पीतल के लोटे बनाते थे कासे के लोटे बनाते थे सम मर गए विचारे हमारे गिलास के चक्कर तो बागबटी जी को अगर मानना है तो लोटा लाएं गिलास थोड़े कम करें पानी लोटे का बहुत अच्छा है आगे बढ़ें पानी कभी भी खड़े होके ना पियें ये मैंने पहले बता दिया है फिर रिपीट कर रहा हूँ हमेशा बैठ के पियें फिर उसके आगे का एक सूत्र है कि ठंडा पानी कभी न पियें और इस ठंडे पानी का यहाँ पर भी एक विशलेशन में नया दे दूं आपको कि हर ठंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है हर ठंडे पानी का सर्फेस टेंशन बढ़ा हुआ होता है और हर गुनगुने पानी का सर्फेस टेंशन कम होता है और कम सर्फेस टेंशन का ही पानी आपको पीना है इसलि पेट ठंडा हुआ तो सारे ओर्गन्स ठंडे हो सकते और आप मर सकते हैं तो पानी को पेट गरम करेगा फिर आप ये जान लेजे और पेट पानी को गरम करेगा तो अतरिक तूर्जा लगेगी उसको और वो ब्लड में से ही आएगी तो सारा ब्लड पेट की तरफ दोड़ेग और बार बार आप ठंडा पानी पी रहे हैं दिन में 8-10 बार तो हर बार बलड को पेट में भागना ही पड़ेगा तो ब्रेन को बलड कम होगा, हर्ट को बलड कम होगा, और्गन्स को बलड कम होगा तो वो कमजोरी आने ही वाली है और हरटेटेक आ सकता है, ब्रेन हेमरेज हो सकता है, क्योंकि कोई भी औरगन को ब्लड कभी भी कम नहीं पढ़ना चाहिए, तबी आप दुरुस्त रहने वाले हैं, इसलिए ठंडा पानी गलती से भी ना पियें, तो हमेशा कैसा पानी पियें, गुन-गुना पियें, एक समय क के लिए बागवट्टे जी ने कहा है कि जब बहुत तेज गर्मी पढ़ती हो, आपके यहां तो पढ़ती है, मार्च, अप्रेल, मई, जून, तो वो कहते हैं कि मिट्टी के घड़े का पानी पियें, मिट्टी के घड़े के पानी को गुन-गुना करने की जरूरत उतनी नह है, इस्टेंडिंग पोजीशन मने, खड़े होके कभी न खाएं, हमेशा बैठके खाएं, बैठने की इस्तिती यह सबसे अच्छी है, कुरसी पे भी अगर मजबूरी में बैठ रहे हैं, तो इसी इस्तिती में बैठके खाना है, नहीं तो जमीन पे तो बहुत ही अच्छा ह एक नियम जो आपको जरूर पालन करना चाहिए, बहुत आवश्यक है आपके लिए, कि दो विरोधी वस्तुएं साथ में कभी न खाएं, आप जैन हैं तो आपको तो सब अच्छे से समस्ता, भक्ष और अभक्ष का ग्यान सभी सादू महराज देते हैं, सादवी जी देते ह लिए कह दूँ, दूद और दही साथ में नहीं खा सकते हैं, विपरीत हैं, हाला कि दूद से ही दही बनता है, लेकिन दूद और दही की प्रकरती एकदम अलग है, दूद कुछ और काम करता है, दही बिलकुल अलग काम, तो दूद दही साथ में न खाएं, दूद और दही क बनाई हुई कोई भी वस्तु साथ में न खाएं खीर खा रहे हैं तो दूद की है तो कड़ी नहीं खा सकते कड़ी खा रहे हैं तो दही की है तो खीर नहीं खा सकते कुछ भी ऐसी वस्तु जिसमें दूद और दही उपयोग है वो साथ में नहीं एक इसी तरह से शहद और घी आपके लिए बिलकुल वर्जित है आप बिलकुल साथ में ना खाएं शहद अलग खाएं घी अलग खाएं शहद ना खाएं तो भी चलेगा गुड़ खाएं अच्छा ये बड़ी विचित तरिस्तिती है गुड़ और घी साथ में जरूर खाएं शहदगी साथ में नाखाएं गुड़ को बहतर तरीके से अगर खाना चाते गुड़ तो वैजे ही सबसे बहतरी चीज़ है दुनिया की लेकिन और बहतर बनाना चाते हैं तो उसमें जरूर घी मिलाके खाएं तो गुड़ घी चलता है शहदगी नहीं कभी भी इसी तरह का एक एक फ्रूट माने फनस कटहल दूद के साथ सबसे खतरनाक है और मैंने का खटे फल जितने भी हैं संत्रा है मुसम्मी है वगरा वगरा ये दूद के साथ बिलकुल नहीं चल सकते एक ही फल है बागबटे जी कह रहे हैं जो खटा भी है और दूद के साथ जरूर खाएं वो दूदल वाला एक नियम तो बताई दिया दूदल और दही ना खाएं और मजबूरी है कोई खाने की तो दही को गरम करें माने बगा रहें तासीर उसकी गरम करें फिर आप खाएं नहीं तो नहीं खाएं तो अच्छा है दूदल खा रहे हैं तो एक डिलग घंटे बाद दही खाएं चाच अगर खा रहें दुईदल के साथ तो एकाद घंटे के बाद पी लें और अगर पीनी ही है तुरन प्यास नहीं रुक रही है तो चाच को बगा रहें मने उसमें अजवाइन हो थोड़ा जीरा हो हींग हो उसका छोंक लगाएं तो उसकी तासीर बदलती है त और शाम का खाना 5-6 बजे तक यह मैंने आपके हिसाब से कैलकुलेशन किया बागवट जी ने का इसमें जलवायू का मौसम का ध्यान रखना है तो आपके हिसाब से माने आप चिन्नई में हैं तो 9-10 वजे तक भरपेट खाना खाएं शाम को 5-6 बजे तक भरपेट खाएं बीच में अगर आप कहते हैं जी भूख लगी तो तो कुछ फल खा लें नहीं तो अच्छी चीज बागवट जी ने जो कही है सुबह का खाना जो 9-10 वजे खाएं शाम का 5-6 बजे उनको बीच में भूख लग रही है तो कहते हैं चना और गुड़ खाएं शेंग दाना और गुड़ मने मुंगफली और गुड़ खाएं मने उस समय आप चिक्की खाएं क्योंकि गुड़ और चना गुड़ और मुंगफली उसमें हैं दुपहर को अगर भूख लग रही है चिक्की आप चाहें तो अच्छी भी खा सकते हैं मने जादा भी खा सकते हैं बस एक ही तक की खाली तो नाक में से खून आ सकता है तो नाक से खून ना आए थोड़ी सोट या अधरक सोट इस्तेमाल करते हैं तो सोट नहीं तो अधरक उसके साथ ले फिर आगे बागबट जी कहते हैं कि आपके भोजन का आपके जो वातावरन से बहुत रिश्टा है आप जिस वातावरन में रह रहे हैं उसका ध्यान हमेशा रख है अब माली जी आप मदरास में रह रहे हैं तो मदरास के जो हैंगे तो तब अच्छा होगा जब ठंड बढ़ जाए क्योंकि यहूं ठंड की फसल है घर्मी की ने गर्मी की फसल जो है वो चावल है बाजरा बहुत गर्मी की स्वसले यह राजस्थान में रहने सब लोग जानते हैं कितनी गर्मी है राजिस्थान में और वहीं बाजरा सबसे अच्छा होता कच्छ में सौराश्रु में कितनी गर्मी है बाजरा सबसे अच्छा वहीं होता तो गर्मी की जो फसले हैं वो धान है बाजरा है और जो है जवारी है जवारी आप समझें जवार तो ये सब आपके लिए अच्छे हैं, यहां, चिन्नई में आप रहते हैं ना, जुआर की रोटी खाएं, बाजरे की रोटी खाएं, गेहूं की कम, ना खाएं तो भी चलेगा, जो यहां हो रहा है, वो ज़्यादा खाएं अब आप बोलेंगे गर्मी में भी बाजरे की रोटी खाएं, ना खाएं क्योंकी बाजरा वैसे तो गरम है, लेकिन गर्मी में भी खाना है, मानलो आपको स्वाद है, छूट नहीं रहा है, जगे छूट गई है, स्वाद नहीं छूटता, मन हमारा अभी भी राजिस्थान में हैं या कच्च में हैं या सोराष्ट उठान से लगा रहता है तो सवाद मन के साथ जुड़ा हुआ तो सवाद के लिए अगर बाजरा खाना चाहते हैं तो बिना गुड के ना खाएं यहां पर चिन नहीं में गुड और घी के साथ बाजरे की रोटी आप खा सकते हैं गुड और घी के साथ जवारी की रोटी आप खा सकते हैं ज्यादा आप खाएं तो चावल आपके लिए धान जो यहां होता है वो सबसे जो मैंने आपको पिछले एक 45 मिनिट या 30 मिनिट में जो रिपीट किये जिनको मैं बहुत आवश्चक मानता हूँ और इसमें से एक सुत्र छूट गया जो बहुत आवश्चक, सुबह सुबह उठकर पहले पानी पियें सुबह सुबह उठकर पहले पानी पियें, कारण में बता चुका हूँ कि उठते ही आपके मूह में जो लार बन रही है वो बहुत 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 कीमती है, उसकी कीमत लगा नहीं सकते आप, वो एकदम अमूली चीज है, वो अंदर ही जाएं, तो अच्छा है तो आप उठते ही पानी पीने का नियम बनाए, कितना पानी पियें, मैंने बताया था, 18 से कम उम्र के जो बच्चे हैं, उनको लगबग, डेड़ से दो गिलास, 60 से उपर के जो बुजर्ग हैं, उनको भी डेड़ से दो गिलास, और आप जिस उम्र में हैं, 18 से 60, तो कम से क तीन गिलास, पीने का तरीका वोई है, सिप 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 करके पीना, और ये सुबह का पानी अकेला पानी है, जो बिना प्यास के भी पीना, जी, ये मुख्य नियम मैं मानता हूँ, आपको जरूर धारन करने चाहें, और मेरी एक दूसरी गुजारिश है, आप जितने भी लोग बैठे हैं, इन सब नियमों को पालन करें, आज से, कुछ ने तो शाय शुरू भी किया है, दो-तीन दिन से, जरूर पालन करें, हो सकता है कि छे महीने के बाद, आठ महीने के बाद, मेरी आपकी फिर मुलाकात हो, तब आप मुझे इसकी रिपोर्टिंग करें, रिपो साल भर में आपके पास पूरा पहुंच जाए, क्यों आप तो इसको अपने जीवन में पालन करके स्वस्त रही सकते हैं, अपने परिवार को भी रख सकते हैं, और पडोसियों को भी रख सकते हैं, और बागवट ने कहा है कि जो अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरो की दुखों को दूर करने का काम करें वो ही मोक्ष का भागिया है मने भागीदार हो सकता हैं तो मैं चाहता हूँ आप सब मेरे साथ मोक्ष में चलें वहाँ भी हम यही करेंगे तो आप अच्छे हो जाएंगे, देश भी अच्छा हो जाएगा, ये कहकर मैं अब प्रशनों की तरफ चल रहा हूँ, प्रशन मेरे पास भरपूर आ चुके हैं, मैं कोशिश ये करूँगा, कि जो प्रशन एक बार उत्तर आ गया, उसको दुबारा नहीं दूँगा, हो सकता ह किसी व्यक्ती ने वो प्रशन रिपीट किया, ज्यादा तर प्रशन जो हैं, वो रोगों से संबंदित हैं, इस रोग में क्या करें, उस रोग में क्या करें, तो सबसे पहला प्रशन, जो मैं सबसे आसान मानता हूँ, आखों के नीचे काले धब्बे आ गए हैं, तो क्या कर लार है इसको आखों के नीचे लगा के मालिश करें हल्की हल्की मालिश करें आपके सारे डार्क सरकल खतम हो जाएं और यह जो सुबह का मूं का लार है इससे आप अपने त्वचा रोग भी ठीक कर सकते हैं खाज है खुजली है दाद है सोराइसिस है इचियोसिस है एक्जीमा है हर जगे इसको एपलाई करें और हल्की हल्की मालिश करें कोई कहेगा कि बहुत ज्यादा शरीर में है तो इतना तो थूप बनता ही नहीं है और पूरे शरीर पे लगाना पड़े तो तो ऐसी इस्थिती में आप मुझे व्यक्तिगत रूप से शाम को चार बजे मिलें मैं आपको एक ऐसी दवा बता दूँगा या लिखा दूँगा जो थूप भी बढ़ा देगी और आपकी शरीर की खाज खुजली दाग धब्बे सब मिटा देगे वो व्यक्तिगत है नीद बराबर नहीं आती है तो इसका माने एक ही आप जान लीजे कि आपके शरीर में अगर हलका गरम करके दोनों नाक में डालके सोएं गाय का घी हलका गरम करके जब वो तरल हो जाए उतना ही गरम करें और एक एक बून दोनों नाक में डालें और हलके से खीचें ज़्यादा तेज ने बस इतना इतना करेंगे अंदर चला जाएगा बहुत खीचने की जरूरत नही क्योंकि आगे चला जाएगा, जहां नहीं जाना चाहिए, वहां भी चला जा सकता है, तो हलका खीच कर छोड़ दें और सो जाएं, भूल जाएं फिर, नीद बहुत अच्छी आएगी, खराटे बिलकुल बंद हो जाएंगे, स्नोरिंग बिलकुल खतम हो जाएगी, नीद के सम आप उठेंगे नहीं कम से कम, रात की नीद खुलने का एक वो तकलीफ आगया ना, पेशाब आती है, नीद खुल जाती है, घी डालके सोएंगे, तो रात को नीद कभी नहीं खुलेगे, छे साड़े छे साथ घंटे के बाद ही खुल, और बच्चों को तो जरूर करें, इस और एक फाइदा होगा, इस मरण शक्ती बढ़े, ठीक है, तो अब एक ही कागज पर ये तीन प्रशन थे, तीन उत्तर दे दिये, अब आगे जिस कागज में ये प्रशन आएंगे, उत्तर नहीं दूगा, अभी है हाई ब्लड प्रेशर, रक्त का उंचा दबाओ, अस्थमा पेट की कबजी, और इसमें भी फिर आ गया है, तो चा का कालापन वो में उत्तर दे चुका, अब मैं आ जाता हूँ, ब्लड प्रेशर हाई है, वैसे तो ब्लड प्रेशर हाई और लो होना ये कालपनिक चीज है, कभी बाद में चर्चा करूँगा, लेकिन अगर आपके मन म बैठ गई है, तो इतना ही जान लीजे, कि आपको जब लग रहा है और डॉक्टर कोई कह रहा है कि आपका BPI है, तो समझ लीजे, इसको बागवटी जी दूसरे सूतर में कहते हैं, कि रक्त की अमलता बढ़ी होई है, अब रक्त में अमलता है, तो अमलता को खतम करने के लि चीज़ है मैं थी, सबजी के रूप में भी और दाने के रूप में, मैं थी, दूसरी चार वाली चीज़ है, आप में से जेन है तो वो नहीं खाएंगे लेकिन जो जेन नहीं है उनको बता देता हूं, गाजर, तीसरी चार वाली चीज़ है, कोई भी ऐसा फल जिसमें रस न शारिये है अमरूद ये शारिये है कोई भी ऐसे फल याद रहेगा आपको जिसमें रस नहीं ये सब शारिये है सब्जियों में पालक शारिये है बेंगन शारिये है आलू के होगी तो blood pressure कम होगा तो triglyceride कम होगा मोटापा भी कम होगा सब कुछ कम होगा आपका तो हमेशा याद रखें तो मेथी दाने का उपयोग मैंने बता दिया है पानी में डालके रात को छोड़ दें सुबह उठकर दाना चबा के खाएं पीछे से पानी पिए गाजर का उपयोग बता दिया कद्दू कस में घिसें गाजर ले लें और वो कद्दू कस की गाजर को खा लें और चारिये चीज मेथी की सबजी रोज खाएं, पालक की सबजी रोज खाएं, हरे पत्ते की कोई भी सबजी चारिये होगी और फल जिसमें रस नहीं है वो सब चारिये होगे, बस याद इतना ही रखें तो आप अगर उपियोग करेंगे, तो हाई ब्लड प्रेशर तो जाएगा ही, उसके साथ ब्लड कॉलेस्टरॉल कम रहेगा, ट्राइगलिसराइड कम रहेगा, मोटापा कम होगा, पेट आपका कम होगा, और उसके अंत में हर्ट अटेक आएगा नहीं, ब्लॉकेज भी है, तो और अच्छा है, जितने भी हाई बीपी के मरीज हैं, उनके, अस्थमा, अस्थमा भी जो एक बीमारी है ना, वो वायू के प्रकोप की बीमारी है, तो अस्थमा ज्यादा है, तो इसके लिए जो मैं बहुत बार बोल चुका हूँ, फिर बोल रहा हूँ, दाल चीनी, ये चा आपको थोड़ी देर पहले एक बात कही है, और मुझे याद आगई तो, मैंने आप से कहा, जो भी फल में रस नहीं है, वो चारिये हैं, और जो भी फल में रस हैं, वो अमली हैं, लेकिन ये नारियल अद्बुत फल है, जो चारिये है, रस होते हुए भी, तो ये चारिये ह अब ये क्यों है, ये बाद का विश है, तो आप अगर अस्थमा से शिकार हैं, दमा के शिकार हैं, तो नियमित रूप से नारियल खाईए, हरा नारियल खाईए, कच्चा नारियल जिसको कहा जाता है, चबा चबा के खाईए, कितना खाएं जी, एक दिन में 50 ग्राम तक खा सकते हैं, चबा चबा के, तो दालचीनी और गुड लिया, और नारियल चबा के खाया, तीन महीने के बाद आपका आस्थमा जड़ से खतम होगा, वो 40 साल पुराना हो तो भी, इसके बाद, हाँ, बाकी तो आखों के, मुह में चाले बहुत रहते हैं, ये मुह में चाले बह होत रहते हैं, इसका माने पेट आपका साफ नहीं है, बड़ी आथ आपकी कच्रे से भरी होई है, तो मुह में चाले रहते हैं, तो सुबह सुबह का जो मैंने नियम बता ना, पानी उठते ही पियें, घूट घूट पियें, तो चाले अपने आप खतम, जैसे ही बड़ी आथ को सबसे जल्दी से साफ कर देते हैं, उस दवा का नाम है बोरेक्स, सुहागा, सुहागा आप सब जानते हैं, सुहागा आथ को साफ करने वाली सबसे तीवर दवा है, तीवर, इसी का डाइलूशन करके होमियोपैथी में बनाया बोरेक्स, तो ले लें किसी भी होमियो क्योंकि ये तुरंत बड़ी आथ को साफ करता है। पानी करेगा धीरे धीरे करें। बोरेक्स तो एक ही दिन में काम करता है। लेकिन बागवट्टी जी कहते हैं ये एक ही दिन का चक्कर छोड़ना चाहिए। तुरंत हर चीज का रिजल्ट मिल जाए। वो कहते हैं जीवन में कोई भी चीज फास्ट है ही नहीं, हर चीज स्लो है। तो कोशिश करिए पानी से ठीक करें और अगर आप बहुत परिशान हैं तब ही बोरेक्स का इस्तेमाल करें। और ये दवा हमेशा पानी में डाल के लें, एक बून डाल दें पानी में और उस पानी के तीन हिस्से करके उसको पी लें, एक कप पानी हो, आधा कप पानी हो, चौथा ही कप पानी हो, अभी आगे का एक प्रश्न, अच्छा गाएक मूत्र के बारे में मैंने आप से कहा था त था, पूरवक, एक एक्सपरीमेंट, जो हमने किया, वो बतादेता हूँ. गाय को हमने six سाल जहर खिलाया, एक गाय पर ये एक्सपरीमेंट हमने किया, six साल जहर खिलाया, सबसे खराब जहर खिलाया, उसका नाम है संखिया, अंग्रेजी में कहते हैं Арसेनिक. तो हमने गाए को दिया चारे में मिला कर दिया बहुत मामूली मात्रा में क्योंकि हम जानते हैं ज्यादा देंगे तो गाए मर जाएगी हमें ये देखना था कि ये थोड़ा थोड़ा जहर देते हैं तो उस पर असर क्या आता है तो 6 साल जिस गाए पर हमने ये प्रयोग किया वो गाए अभी भी जीवित है अभी भी जीवित है और स्वस्थ है तंदुरुस्थ है हमने हर बार उसको संखिया दिया और हर दिन उसके मूत्र में टेस्ट किया आया कि नहीं आया क्योंकि ऐसे कहते हैं ना खाओ तो सब कुछ चाने ही वाला मूत्र में और ब्लड में तो छे साल लगातार उसको संखिया खिलाने के बाद भी उसके मूत्र में एक दशमलब जीरो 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 में चले जाएं उतना भी संखिया कभी नहीं आया अदबुत है ये अब मुझे पुरानी बात इसमें जोडनी है बहुत लोग कहते हैं गाये के गले में शंकर भगवान का निवास है वो शाइश शंकर जी ने पी लिया शंकर जी तो मशूर है ना खराब से खराब जहर पीने के लिए तो शायद गले में शंकर जी यहें गाये के तो वहीं रुका और सचमें हमने यह देखा इसमें मैं एग्ज़िशन नहीं कर रहा हूं आप चाहें तो वो गाये कभी भी आके देख सके हमने उसके गले के आसपास महसूस किया छे साल में एक ब्लू कलर का रिंग बन गया है ब्लू कलर का और वहां से ब्लड निकाला उसको टेस्ट किया तो उसमें पूरा संखिया है मने आरसेनिक है गले के नीचे वो गया ही नहीं गले में ही रुक गया शंकर भगवान ने शायद रोक लिया तो आप बे खटके गाय का मूत्र पी लीजे आपके दिल में ऐसा लग रहा है वो कच्रा खा रही है आप चिंता मत करिए ये कच्रा जाएगा नहीं उसके मूत्र तक भगवान ने उसके शरीर में ऐसी व्यवस्था करके रखी हुई है लेकिन अच्छा ये होगा आपके दिल और मन की तसली के लिए कि गाय अच्छा चारा खाती हो साफ सुत्रे वातावरण में रहती हो और नियमित घूमने के लिए जाती हो उसका मूत्र जरूर पियें वो सबसे ज़्यादा लाबकारी तो है लेकिन कुछ मजबूरी आ गई मजबूरी से मतलब में समझाना चाहता हूँ आप एक ऐसी जगे रहते हैं जहां गाय कच्रा ही खाती है और आपको ऐसी कोई गाय मिली नहीं रही है जो शुद्द चारा खाती हो और बराबर घूमने जाती हो और आप किसी बीमारी से तड़प रहें परिशान है और वो बीमारी में आपको गोमूत्र चाहिए ही तो बिना संकोच के ले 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 उसका हानी तो नहीं करेगा कुछ फाइदा ही कर जाए गोमूत्र के बारे में अब तक की जो रिसर्चेज हैं वो ये हैं कि इसके साइड इफेक्ट है नहीं शरीर पता क्या करता है आपने मूत्र जादा भी पी लिया तो ये शरीर बीस मिनट के बाद उसको पेशाप के साथ अपने आप ही निकाल लेता है रहने ही नहीं देता उसको तो थोड़ा जादा पी लिया या खराब पी लिया वो निकल ली जाएगा जो काम का है उतना ही रह जाएगा अब गाय का ऐसा भगवान ने बनाया है इसलिए बागवट जी कहते हैं कि ये विशेश तरह का एक जानवर या प्राणी है जो भगवान ने बहुत सोच समझ के बना है तो गाय के बारे में इतना अच्छा अर्थराइटिस के लिए किसी ने पूछा है अर्थराइटिस के अब जितने भी प्रशनाएंगे उनका एकी साथ ही उत्तर है कि अर्थराइटिस की समस्या अगर बहुत गंबीर है और डॉक्टर आपको कोई ये कह रहा है कि जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़ कर कहता हूँ ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में है उससे भी ज़्यादा खराब हो जाए इस हिंदुस्तान के भूतपूर प्रधानवंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेई ने दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर से आपरेशन कराया था नहीं कराया इस्पेशल चार्टेट प्लेन भेजकर अमरीका से उस डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया सिर्फ वीलचेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले से ज़्यादा तकलीफ में हूँ तो आप मत करिए फिर आप बोलेंगे जी क्या करें डॉक्टर बोलता ऑपरेशन मत करें आप क्या करें अर्थराइटिस के लिए जो सबसे अच्छे कॉंबिनेशन बागबट जी के हैं उनका उप्योग करिए उसके लिए सबसे अच्छा वो बोलते हैं चूना खाईए चूना छारिये है अमलता को कम करता है जादा अमलता बढ़े तो अर्थराइटिस होता है तो चूना खाईए खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में, छाच में, पानी में, जूस में और एक दिन में अर्थराइटिस के पेशन्ट दो ग्राम खा सकते है स्वस्था आदमी तो एक ही ग्राम खाए चूना खाई मैथी दाना लीजिए चारिये है और सबसे चारिये चीज जो है वो है हार सिंगार का पेड़ हार सिंगार देखा है परिजात, हार सिंगार छोटा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डेंडी होती है सफेद फूल और केसरिया डेंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रात रानी भी कुछ लोग कहते हैं हार सिंगार कहते हैं ये पेड़ के जो पत्ते हैं, वो ब्रह्मांड में सबसे ज़्यादा चारिये माने जाते हैं, जो भी आउशदियां, तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं, चार-पांच पत्ते पीसिए, पीस कर पानी में डालिये, खूब उबालिये, पानी इतना उबालिये कि थोड़ा कम हो नहीं भी मिल जाएं, नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुडवांचरी में हैं, तो आप थोड़े पौधे बटवा दीजे, सब अपने घर में लगा लें, गमले में हो जाता है, आसानी, और कुछ खाली स्पेस है, तो जरूर, क्यों? ये हर घर में रहे पेड़, अर्थराईटिस से मुक्ती देगा और दोनों तरे की अर्थराईटिस, रूमेटेड और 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 ऐस्टियो, दोनों ही खतम होती है, इस हार सिंगार के पत्ते से, आइस्क्रीम कब खा सकते हैं? कभी भी नहीं। कभी भी नहीं और अगर आईस्क्रीम खाई रहे हैं आप कहते हैं जी मन नहीं मानता स्वाद है और मुझ को लग गया है अब क्या तो इसका एक उपाय बता देता हूँ आईस्क्रीम खाईए और पीछे से गरम पानी में घी मिला के पी लीजी तो जो कुछ भी तकलीफ वो करने वाली है उससे आप बच जाएंगे ना खाएं तो सबसे अच्छा दालचीनी सोट का काढ़ा ये लोग जरूर पियें जिनको अस्थमा है जिनको अर्थराइटिस है माने वायू के रोग हैं वो दालचीनी का काढ़ा जरूर पियें गुड मि कहता हूँ जिन्दगी भर मोटापे से बचना है हर्ट अटेक से बचना है आपको अर्थराइटिस से बचना है तो रोज खाने के बाद तिल खाएं चबा चबा के काला तिल मिले तो बहुत अच्छा नहीं तो सफेद ही खाएं और आप जहां रहते हैं यहां के लिए तो ब गूट गूट पीएं एक डिड़ घंटे के बाद पीएं सुबह उठते ही पानी पीएं एसे डिटी सबसे पहले खतम होगी और आखरी दवा जो सबसे प्रभावी है जिनको भी एसे डिटी की बहुत तकलीफ है खाने के बाद यह जो अजवाइन है ना अजवाइन इसको भ आशी है तो चीनी छोड़ रहे हैं तो मिश्री पे चले जाएए मिश्री छोड़ कर घूड़ पह जाएए हाँ एक किसी ने सवाल पूचा है कि आप कौन सी जगे पर पर्मानेंट मिलते हैं मैं पर्मानेंट कहीं नहीं मिलता लोग जो है ना मुझे कहते हैं कि राजीव दिक्षित रेल आश्रमी है माने हर दिन जादा से जादा मैं रेल में मिलता हूँ तो permanent मिलने के लिए एक केंद्र है, आपको उसका पता किताब में है, वो आप ले लीजे, phone number, वहाँ आप कोई भी चिठी भेजेंगे, मैं जहाँ भी रहता हूं मेरे पास आ जाती है, और email करेंगे तो मैं हर जगे खोल-खोल के मेरा mailbox चेक करता रहता हूं, तो वो पता जो वर वहाँ phone कभी भी करें, तो पता चल जाएगा मैं कहा हूं, और मेरा mobile number आप सबको मैं चाहूं तो लिखा देता हूं, 94229, 94229, 03599, 94229, 03599, ये मेरा mobile number है, और email address है, r-a-j-i-v-d-i-x-i-t-a-b-a, r-a-j-i-v-d-i-x-i-t-a-b-a, at the rate of readifmail.com, और निरेंजन भाई, प्रदीब भाई, ये, कभी भी आप इनको संपर करेंगे, तो ये कहीं भी खोच के बताएंगे कि मैं कहा हूं, अभी मेरे पास एक प्रश्न है, वो इस समय के प्रश्न होड़के जरूर उत्तर दे देता हूं, आजकल हमारे घरों में पेपसी कोक से भी जादा नूडल्स खाया जा रहा है, पेपसी कोक कम हुआ है पिछले दो-तीन साल में, अच्छा हुआ, नूडल्स खाया जा रहा है, तो नूडल्स के बारे में आपको एक जानकरी दे दू, कि सबसे खराब वस्तू अगर खाने की कोई हो सकती है, कच्रे में कच्रा, तो वो यही है नूडल्स, एक तो मेदे की है, उपर से सड़ा हुआ है, छे-साथ दिन मेदे को सड़ा के रखा जाए, तब नूडल्स तयार होता है, और इस नूडल्स में टेस्ट लाने के लिए सूर के मास का रस मिलाया जाता है, बिना उसके नूडल्स बन ही नहीं सकता, जो मेगी है ना मेगी, या कोई भी नूडल्स, सूर के मास का रस सड़ा हुआ मैदा, छे-छे दिन पुराना, उससे तयार हुआ है, अब आप तह कर लो, खाना है या नहीं खाना है, एक जिसका उत्तर दे नहीं सकता, किसी ने का आज की सिक्षा बहुत बेकार है, बैकल्पिक सिक्षा की बात बताई है, तो समय जादा है, आप मुझे इमेल करिए, मैं लंबा जवाब दूँगा, गाय का गी कान नाक में डालने के लिए मैंने बोला था, तो वो उत्तर दे चु हाँ, एक बहुत अच्छा सवाल है, दैनिक जीवन में कौन सा नमक खाएं, सबसे अच्छा सेंदा नमक खाएं, और इसको याद ऐसे रखे हैं, पत्थर वाला नमक खाएं, ये समुद्र के पानी का नमक कम से कम खाएं, पत्थर वाला नमक एक तो सेंदा नमक है, दूसरा नमक है जो काला नमक है ये आप ज्यादा उपयोग करें मेरा तो कहना है कि आज से ही घर में नमक तो तुरंग बदल दें बदलते ही आपको असर दिखाई दे जाएगा आपको जो तकलीफ है ना ब्लड प्रेशर की अर्थुराइटिस की ये नमक बदलने से भी बहुत आराम दे देगी आप तो सेदाई नमक कुसी ने कहा है कि गोमूतर अर्क लेने में पहले दिन खराब लगा तीन दिनachts खराब लगेगा तू έजितीन जॉतरे दिन और अच्छा लगेगा प्रशन नहुए नहीं को एक दिन खराब रहती है क्या करें वैसे तो नीद आये तो अच्छा है लेकिन दिन बर नीद आये तो अच्छा नहीं है तो क्या करें इसका मतलब यह है कि आपके शरीर में एक चार बहुत कम है और यह वही चार है जो आपको सबसे ज्यादा मिलता चूने से जिनको दिन बर नीद आती है वो खाएं मठे में मिला के चाच में मिला नारियल का तेल बालों में जरूर लगाएं किसी ने पूछा है लगाएं जरूर लगाएं नारियल का तेल आप खा भी सकते हैं क्योंकि आप चिन्नई में रहते हैं अगर आप पटना में रहेंगे तो नहीं खा सकते नारियल करते हैं चि त्रिफला चून माने हर डे बहेडा आवला एक दो तीन अनुपात वाला त्रिफला चून एक चम्मच मैथी दाना एक चम्मच दोनों मिलाकर गरम पानी में रात को रख दें सबेरे उठकर इस पानी को पी लें और उसमें जो कुछ है चबा के खा लें तीन चार महीने नियमि चाना चीनी बिल्कुल बंद कर दीजे क्योंकि यही अकेली चीज है जो पच्चती नहीं आसानी से बागी चीनी छोड़कर कुछ भी खाए पत्री अगर है शरीर में और थाइराइड थाइराइड का सबसे अच्छा उपाय है धनिया पत्ता है ना धनिया पत्ता इसकी चट चट्नी बनाईए पानी में मिलाके पी जाए पानी गुनगुना रहे कितनी चट्नी एक चम्मच चट्नी उसमें कुछ डालिये मत नमक मिर्ची कुछ मसाला नहीं खाली धनिये पत्ते की चट्नी और जब तक धनिया मिल रहा है तो यह हरे पत्ते की चट्नी धनिया मिलना बं यह और है तो चूना कभी नखाएं तो फिर क्या जा है एक द वा है पत्वर क्या बोलते हैं आप उसको सोढ़ा बेद क्या कि फिर अवह अगर यह दृं के कहीं भी मिल जाएगा हिए तो आप इसका कारह बना के पिए इस जो किझ में पाणी में डॉल बर्बेरिस वल्गेरिस पाखानवेद का बोटनीकल नाम है बर्बेरिस वल्गेरिस यह किसी भी होमियोपेथी की दुकान में मिलेगा वो पूछेगा कैसे दू तो कहना मदर टिंचर में दो यह कोई भी घर में रखिये आप बिलकुल निसंकोच इस्तेमाल कर सकते साइड पाणी में डालकर दिन में तीन-चार बार पिलाएं एक महीने सवा महीने में सारी पत्री तूटकर निकल जाए और नहीं तो पाखनवेद जो दवा मिले आयुर्वेद की उसका काढ़ा बनाके 15-20 दिल ले ले काढ़ा जल्दी तोड़ता है पत्थर को बर्वेरिस को समय ज लॉंग इस्तेमाल करिए लॉंग का तेल इस्तेमाल करिए और दातों में दर्द हो ही नहीं तो थोड़ा-थोड़ा चूना खाते रहे और दातों में दर्द हो ही नहीं तो दातुन करते रहे दंतमंजन करते रहे पेस्ट बंद कर देज़े अभी एक जरूरी प्रश्नाया शराव और गुठका छोड़ने के लिए क्या करें। जरूर आप इसको ध्यान से नोट कर लीज़े, ये बहुत लोगों के काम है। शराव, गुठका, तंबाकू, सिग्रेट और बीडी ये पांच बुराईया व्यसन के रूप में हमारे घरों में आई हैं और देश का सर्वन इनके बचने के लिए बहुत अच्छा है, संकल्प शक्ती से बचें तो अच्छा है। बागवटी जी कहते हैं किसी भी व्यसन से बाहर आना हो, तो संकल्प शक्ती के साथ आई है। तो अच्छा है। नहीं हैं संकल्प शक्ती, तो दवा का उपयोग करें। तो क्या दवा चुड़ाना है बाहर निकालना है उनको अधरक और सोट ज्यादा खिलवाये रस पिलवाये अधरक का सोट का काड़ा बनाके दीजिए गुड मिलाके दे सकते हैं सोट का काड़ा बनाके और गोमूतर पीने को बोलिये नियमित रूप से अगर आदा कब भी गो मुत्र पिया तो सवा महिने में शराब छूट जाते हैं शराब जो पीते हैं बीड़ी सिगरेट जो पीते हैं उनके शरीर में एक केमीकल बढ़ जाता है उसका नाम है सलफर और सलफर को कम करने के लिए सलफर ही चाहिए आयुरवेद में कहा है ना कि विश को विश मारता है तो सलफर बढ़ता है तो सलफर कम करने के लिए बाहर से सलफर चाहिए और बाहर का सबसे अच्छा सलफर गो मूत्र में है सरदी जुकाम सरदी जुकाम जादा है बार बार है सबसे अच्छी दवा है आप अगर बच्चों के लिए ले रहे हैं तो पच्चों को गुड़ दीजिए जादा एक उनको चूना भी दे सकते हैं चूना कफ का भी नाश करता है वातका तो करता ही है कफ का भी करता है तो चूना दे सकते हैं गाय का घी नाक में डाल सकते हैं हल्दी जबरजस्त कफ नाशक है तो दूद में हल्दी मिला कर दीजिए औ तो और भी अच्छा कॉंबिनेशन है तो जिनको सरदी जुकाम बार-बार होते हैं उसके लिए पित बढ़ा है तो क्या करें देशी गाय का घी खाईए देशी गाय का घी गरम-गरम पानी में डाल कर पिएं तो सब पित को शांत करेगा और दूसरी चीज मैंने पहले बता दी है अजवाइन और काला नमक ये भी पित बढ़े तो शांत करेगा उसको एक मेरे पास डिफिकल्ट केस है ये मुझे व्यक्तिकत रूप से मिलें कोई एक महिला है उसकी लंबाई लगातार बढ़ रही है ये मुझे शाम को मिलें चार बज़ें बाल उड़ गए तो क्या करे ज़ड़ रहें तो क्या करें तीनों में एक उपाय है दही को तांवे के बरतन में रखें पास्चे दिन खूब खटा हो जाए शुब के साथ सुबह खाएं और दूसरा चाहें तो शहद के साथ भी कहाए। तृफला को ओशधिय के रूप में लेना है। औृशधिय ऐसी जो धातुवर्दक है तो सुमै ही खाएं। और त्रिफला को रेचक के रूप में लेना है, मने पेट साफ करें, तो रात कोई खाएं, सोने के पर, बहुत जादा छीके आती हैं, नाक से पानी गिरता है, थोड़े दिन चूना खिलाएं, और गाय का घी नाक में डालें, 15-20 दिन में छीकें भी बन दोंगी, पानी गिरना से शुरू हो, केवडा वाला जल बंद कर दीजे, केवडा और एक होता खस, ये दोनों मिलाया हुआ जल गर्मियों में, अर्जुन की छाल लेने का समय सबेरे का, काढ़ा बनाकर दूद में नहीं तो पानी में, शक्कर नहीं मिलाएं उसमें, गुड मिलाएं, अर्जुन की चाल, टॉंसिलाइटिस की रेमेडी, टॉंसिल्स की सबसे अच्छी रेमेडी हल्दी, हल्दी का दूद बच्चों को रात को पिलाएं, टॉंसिल नहीं होगा, पिपरमेंट के बारे में किसी ने पूचा है, आप शाम को चार बज़े मिलें, मैं थोड़ा विस्तार से बता यूरिक एसिड अगर शरीर में जमा हैं, तो मैंने आपसे बार बार कहा है, चारी ये चीज़ें जादा खाएं, एसिड निकल जाएगा, सबसे अच्छी चारी चीज गोमूत्र पी लें, यूरिक एसिड एकदम साफ कर देता गोमूत्र, लेकिन प्योर गोमूत्र, उड़त के साथ ये जहर है, सुबह दूद पी सकते हैं, मैंने मना किया है, सुबह जूस पीना है, दुपहर को छाच और रात को दूद, लेकिन पीना ही हैं, तो आवले के साथ पीएं, ना पीएं तो अच्छा, सुबह का दूदी पीना हैं तो आवले के साथ, मोटापा कम करने के ल पूदी खाईए अब खाएं कैसे गाजर को कद्दू कस्में घिसिये और उसके लच्छे बनेंगे फिर थोड़ी एक और चारी चीज आपको आजकल उपलब्द है सेव सेव पूरा चारी होता है तो सेव को कद्दू कस्में घिसिये दोनों बरावर मात्रा में मिलाके सुबह को पेट भर के खा लिजे तीन महीने लगातार खाई फिर अगले तीन महीने इसको बैलेंस करने के लिए औला क्या ईगरी तो बहुत आराम से एक तहाई वजन तो आपका घंटी जाएगा हो सकता है किसी का आधा भी लो जाई human urine के बारे में आपने पूछा मैंने पहले ही बता अगर आप शाकाहरी हैं तो अपने मूत्र का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन गो मूत्र उससे हमेशा बहतर है बच्चे पेशाप करते हैं विस्तर में इसके लिए क्या करना खजूर खिलाई खजूर चोटे चोटे टुकडे काटकर बच्चों को खजूर दूद में डालकर चोटे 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 टुकडे दूद में डालकर उबालिये खूब उबल जाए फिर वो दूद पिलाई है खजूर किलाई तो रात का बिस्तर का पेशाब उनका बंद हो जाए वो एक प्रश्न है, वो कबजियत से जुड़ा हुआ है, वो ये कहते हैं कि जल्दी से संडास उतरती नहीं है, क्या करें, रात को त्रिफला चूण खा के सो जाएं, नहीं तो दूद में घी मिलाकर पी लीजे, ये सबसे अच्छा है, दूद में घी मिलाकर रात को सोने से पह लगातार कोई भी दवा आयुरवेद की तीन महीने से जादा मत खाईए, और अगर जरूरत पढ़ रही है, तो थोड़े दिन ब्रेक दे दीजे, पंद्रे दिन का, दस दिन का, ब्रेक के बाद फिर अगले तीन महीने ले सकते हैं, फिर ब्रेक दे दीजे, फिर ये नियम ब है, तो नियमित रूप से मैंने कहा न, ऐसी चीजें दीजे, कफ नाशक है, सोट है, पान का पत्ता है, शहद है, गुड है, ये सभी कफ नाशक है, कितनी उम्र के बच्चों को त्रिफला दिया जा सकता है, अगर छोटे बच्चे हैं, तो त्रिफला ना दे कर आवला दीज है, और वैसे तो मेरा कहना है, चौदे साल की बच्चों को आवला ही अच्छा है, त्रिफला उनको ना ही दें, त्रिफला एक उम्र के बाद ही सबसे अच्छा होता है, बहुत अधिक उम्र में घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, तरीका मैंने वही बताए, चूना सबसे अच्छा अर्थुराइटिस के लिए घुटनों के दर्द के एड़ी का दर्द और कोहनी का दर्द तो ऐसे ही मिट जाएगा जब पानी घुट-घुट पीने लगेगा जल्दी भूल जाए इसमरण शक्ती कम हो गाय का घी नाक में डालना सोते समय नीद जल्दी नाए तो क्या करना गाय का घी नाक में डालके सोना हाँ एक बहुत इंट्रेस्टिंग प्रशना आया वो पहले दिन का जो मेरा व्याख्यान था कि फ्रीज का क्या करें तो मैंने तो बोला था कि ये बंध करते हैं अजर आपका दिल नहीं मानता बंध करने के लिए क्योंकि मैंने का na हिंदुस्तानियों में इए बुरी आदत है कचरे को एकठा करने के गर में डिब्बे डिब्बी इतने एकठे रहते हैं, फाल तू पड़े रहते हैं, फेकते नहीं हमें, हमेशा ये सोचते हैं कभी काम आएंगे, कभी काम आएंगे, तो ये चक्कर घुज गया, अब पता नहीं ये अंग्रेजों के समय से आया या पुराना, तो फ्रिज भी व तो वो चाहती नहीं है कि फ्रिज घर के बाहर जाए, किसी तरह इसका उप्योग होता रहे, तो ये मजबूरी का खेल है, लेकिन कर लीजे, कि आप कुछ भी जो रखा है फ्रिज में, अगर उसको पकाना चाते हैं, खाना चाते हैं, तो निकाल के 48 मिनट रख दीजे, फिर उस निकाल के रख दीजे, 48-50 मिनट रखी रहे, वो अपनी आप थोड़ी गरम हो जाएगी, प्रकरटी की गर्मिस, फिर वो ही खा लिजे, गरम तो दुबारा बिलकुल मत करें, फिर और की दाल को दुबारा गरम कभी मत करें, फिर आप उसका उप्योग करें, तुरंट निका के और चार्ज बना के वो बिल्कुल मत करें मेवा खाना चाहिए के नहीं सूका मेवा जरूर खाए ड्राइफ रूट्स आप जरूर खाइए लेकिन जो ड्राइफ रूट्स आपके लिए अनकूल है आप जहां रहते हैं वहाँ के हिसाब से मैं कह रहा हूं सबसे अच्छा आपके अन्कूल काजू नहीं है बादाम बहुत अन्कूल है मदरास में रहने वालों को काजू अन्कूल है जमू कश्मीर में रहने वालों तो बादाम भरपूर खा सकते हैं और जो दूसरी चीज अन्कूल है मुनक्का किश्मिश किश्मिश और मुनक्के में थोड़ा अंतर हैं बड़ी किश्मिश को मुनक्का तो मुनक्का और किश्मिश यह आपके बहुत अनकूल है बादाम आपके बहुत अनकूल है मखाना मखाना 50-50 है ज्यादा अनकूल तो बिहार उत्तर प्रदेश वालों को है और थोड़ा चले तो जहार में रहने वाले लोगों को आपके लिए अखरोट बिल्कुल अनकूल नहीं और ड्राइफ रूट्स क्या खाते हैं आप चिरोंजी चिरोंजी क्या कहते हैं उसको जो चिरोंजी है वो आपके लिए अनकूल है चिन्ने के आसपास के लोगों के लिए अनकूल है वो आप खा सकत और ड्राइफरूट शायद इसके आगे है, हाँ केसर, केसर अगर आप खाएं वैसे तो आशदी है ड्राइफरूट नहीं, लेकिन ये तीन महिने के आगे नहीं खा सकते, नवंबर, दिसंबर, जन्वरी, और दूद में मिला के, मिश्री, पिस्ता, पिस्ता 50-50 है, अंजीर ब शक्ती की कमी लगती है, ताकत कम है, उनके लिए अंजीर बहुत फाइदे की है, लेकिन जिनको पहले से ही ताकत है, वो ना खाएं सो, चेंदारू क्या होता है, अप्रिकौट, आपके लिए ठीक है, आप खा सकते हैं, अप्रिकौट, एक सुजाव है, प्रश्न नहीं है, और वो सुजाव मुझे सुईकार है, वो ये कहते हैं कि आप चले गए उसके बाद क्या, तो उसके बाद ये व्यवस्था या अभियान या ये बातें या ये ग्यान सतत निरंतर चलता रहे, इसके लिए आपकी मेरी एक छोटी सी, कोई एक अज्जस्मेंट हो जाए तो बह हाँ, और बाबुजी बोलेंगे वैसे, मेरा ऐसा कहना है, जो मैंने सीखा वो आप सीख लो, उतना ही सीख लो जितना मेरे पास है, फिर आप उससे आगे भी सीख सकते हैं, और ये दूसरों को सिखाते जाएं, तो नियमित रूप से कोई ऐसी व्यवस्था अगर आप सम मिल जाता है, जिसमें आपको कुछ सोचना ही नहीं पड़ेगा, साधा बरतन का मने यो पीतल के उसमें रखा हुआ, या कहांसे के उसमें रखा हुआ, नहीं तो स्टील में रखा हुआ, गर्मी के दिनों में घड़े का, मिट्टी के घड़े, तावे का पानी पी सकते हैं, हाँ क्योंकि कुछालक है ना लकडी, और तावा बहुत जादा सुचालक है, एक होता कंडेक्टर और एक बैड कंडेक्टर, तावा सबसे बड़ा कंडेक्टर है, और लकडी सबसे बड़ा बैड कंडेक्टर है, तो ये अगर आपने तावा पिया, मने, तो अर्थ के साथ जो पाउं तो वो कतम करेगा आपको इसलिए पाउं में चपल रहें लकड़ी के पट्टे पर खड़े रहें प्लास्टिक की चपल पहनके हो रबर की चपल पहनके हो तब ही तावे के बरतन का पानी पीना अच्छा है केन वाटर बहुत लोग आज कल केन वाटर पी रहे हैं ऐसा प्रशना है तो यह क्या अच्छा है बिल्कुल अच्छा नहीं तो आप बोलें पिर क्या करें आपके घर जो पानी आरा है टेप वाटर इसको खूब अच्छे से उबाल लें उबाल कर इसको रख लें फिर उसी को ये केन वाटर से हजार गुना अच्छा है केन वाटर पता ही क्या है ये पानी को शुद्ध करने के लिए ब्लीचिंग करते हैं उसकी उस ब्लीचिंग में क्लोरीन इस्तेमाल होता है फ्लोरीन इस्तेमाल होता है और वो फिर शरीर में जाए तो बहुत खराब है और केन वाटर का टेस्ट साधा पानी से बिलकुल अलग होता है तो केन वाटर से हजार गुना अच्छा है टेप वाटर लेकिन उबाल कर रखा गया हाँ एक सवाल आ गया है जो अब तक किसी ने नहीं पूछा शायद आपको पूछने के लिए मन में तो होगा लेकिन आपने क्यों नहीं पूछा महिलाओं से संबन्दित ये सवाल है मैंसीज पीरियड का दो सवाल आए हैं एक तो ये है कि वाइड डिस्चार्ज बहुत होता है तो क्या करें तो इसके लिए आप ऐसा करिए एक आयुर्वेद की दवा इस्तेमाल करिए उसका नाम है शतावरी कहीं भी मिलती है आयुर्वेट की दुकान, शतावरी चून के रूप में ले लिजे, इस शतावरी चून को दूद में मिला लिजे, और रात को जरूर पीजे, दूद हलका गरम रहे, और शतावरी डालके दूद उबाल भी सकते हैं, फटता नहीं, जिनको भी वाइड चार्ज की समस्या है शतावरी और दूसरी कि जब भी मैंसीस पीरियड आता है बहुत दर्द होता है तकलीफ होती है इचिंग बहुत होती है तरह तरह की खुजलियां होती है शरीर में गुस्सा बहुत आता है चुल चड़ापन बगरा बगरा तो आपका जब भी मैंसीस पीर सब कुछ ठीक रहे हैं गी मिला के पी है गरम-गरम पानी में खूब गरम पानी में गाय का घी आपके घर है तो बहुत अच्छा नहीं तो कोई भी घी भैसका भी चलेगा एक चम्मच मिलाएं आदा गिलास खूब गरम पानी खौलता हुआ घी मिलादें थोड़ा पीने लाइक हो जाए उतनी देर रखें फिर उसको चुस्किया ले ले कर पिएं अगर आपका मासिक पांच दिन चलता है चार दिन चलता है तीन दिन दिन से मतलब नहीं जितने दिन चलता हो उतने दिन कितनी बार पी सकते हैं दिन में दो या तीन बार पी सकते हैं तो अगर आपने यह शुरू किया तो सब कुछ आपका नॉर्मल हो जाएगा, सब कुछ, मैनोरेजिया है तो ठीक होगा, मैतोरेजिया है तो ठीक होगा, सब सब ठीक हो जाएगा मैं जादा नहीं कहना चाहता, आप सब समझदार रहें, हर चीज आपकी दुरूस्त और जिहान से सुने। मेवा से वेट बढ़ता है। काजू को छोड़कर किसी भी मेवा से वेट नहीं बढ़ता। काजू ही है जो वजन बढ़ाता है। बाकि कोई भी सुखा मेवा वजन नहीं बढ़ाता। मुह से बद्बू आती है तो समझ लो पेट साफ नहीं है। तो रात को त्रिफला खाके सो नहीं तो दूद और घी मिलाके पियो सुबह उठते ही पानी पीलो मूँ की बद्बू बंद हाथ-पैर सुन्न हो जाते मतलब चूना खाते रहे हैं हाँ अब ये एक सवाल ऐसा है कि चूने से जीब फट जाती है तो आप चूना अगर सीधे जीब पे खाएंगे तो फटेगी पानी में डालकर खाएंगे कभी जीब नहीं फटेगी दही में डालकर खाएंगे नहीं फटेगी मठे में पिएंगे तो नहीं फटेगी जीब पर चाटेंगे चुना तो जरूर जीप पटेंगे अब किसी ने एक सवाल पूछा हनी के केमिकल कंपोनेंट्स बताइए वो किताब में पूरा है आप पढ़ लीजें टीवी पेशन्ट है ट्यूबर कलोसिस तो आप जरूर उनको गोमूत्र पिलाए अगर खाली गोमूत्र शुद्ध गोमूत्र अर्क नहीं खाली गोमूत्र आपने पिला दिया तो तीन से चार महिने में टीवी जड़ से ठीक होती है दही में या तो छाच में या तो पानी में नहीं तो पान में चूना ये पान में जो खाते हैं वो ही और पांच मिनट रुकिये मैंने मेरा कंक्लूड किया है लेकिन ये आज के लिए है जिंदगी के लिए ये कंक्लूजन नहीं है ये तो रास्ता अभी खुला है जिंदगी कि...